है एवरिवन केसे हो आप सभी लोग आप आप लोग अच्छे होंगे मैं हूर रहूल जेस्वाल एंज स्वागत करता हूं आप सभी का एक बर फिर हमारे यूटूब चैनल जे आर टूटोरियल में फ्रेंड्स आज अगेन आपके सामने वन आप लोग मुझे इंगलिश का लेक्चर वीडियो में लेकर आ गया हूं और आज हमें क्या पढ़ना है वन आप दे ब्यूटिफूल वन आप टफेस्ट वें वन वन आप दा मोस्ट इंट्रेस्टिंग टॉपिक ऑफ इंगलिश एरर फाइंडिंग हो चाहे डूटिफ डिरेक्टेड के बहुत सारे कोश्चन्स हो ठीक है चेंज दो वॉइस एंसे एसे कई सारे टॉपिक बस आप सर्च कर ले ना जो बी आप सर्च करना चाहते हो जो बी आप पढ़ना चाहते हो बस वो टाइटल नाम डाल के सर्च करने यूटुब पे आगे जयार टुटोरियोस लिख देना हमारे वीडियोस आपको देख जाएगे बस वो देखके पढ़ाई कर लो दोस्तों बहुत अच्छे से आपका एक्जाम जाएगा इंगलिश ग्रामर का एक स्ट्राइजी वीडियो जस्ट मैंने दो से तीन दिन पहले अप्लोड किया था वो जरूर देख लेना आपको हेल्प करेगा पूरा प्रिपार करने में एक नक्सा क्रेट किया हुआ एक ब्ल्यूप्रिंट तयार किया हुआ है वो स्ट्राइजी के थूर अगर आप जाते हो तो डेफिनिटल आपके एक्जाम में अच्छे मार्क्स करन पुषता है जो आपका पहला कॉष्ण कॉष्ण नम्रो वन होता है जिसमें दो से तीन टाइब के पूष्ण पुष्ण है तो हम लोग आज इस विडियो के तुरूप पूरा डिटेल जानेंगे एक्चल में ये क्लॉष होता क्या यह जो वर्ड है क्लॉष इसका मीनिंग क् बात करें क्लॉस सबसे पहला जो यह वर्ड है मैं पूरा बेसिक पढ़ाने वाला दोस्तों ठीक है ना सिफ एक्जाम पॉइंट ओफ यू नहीं मैं हमेशा कोई भी चीज अगर हमारे चानल पर पढ़ाता हूं तो उसको कंसेप्चियर नॉलेज के तौर पर पढ़ाता हूं त तो हर चीज हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं just for you, just to keep you on the top आपको टॉप में पहुचाना है आपको कंसेप्चियर नॉलेज आपके दिमाग में होना चाहिए रट्टा नहीं मरवाते दोस्तों कंसेप्च समझाते हैं तो यह चीज ध्यान में रख ले न ठीक है तो क्लॉस क क्या होता है clause, a group of words, बहुत सारे words के जब group बन जाते हैं तो उसको clause बनते हैं लेकिन आप वो words कौन से कौन से हो सतके तो हमेशा याद रखना कि वो जो words होते हैं उसमें दो चीज हमेशा रहेंगे, एक होगा आपका subject, ठीक है, subject यानि खुद आप होगे या फिर जो भी main ची करते हैं और एक और चीज बता दो ये clause का जो होता है ना, it has a separate meaning, ये चीज आप ध्यान में रख लेना, मतलब जो भी sentence बनेगा उसका खुद का एक meaning complete होगा, तो कुछ sentence ऐसे होते हैं उसका meaning complete नहीं होता है, लेकिन अगर कोई sentence ऐसा है जिसमें subject भी present है, verb भी present है और वो meaning by itself, खुझ से ही वो क्या करते हैं, अपना meaning बना लेते हैं, जैसे यहाँ पर आपको ये मैं example बता जेता हूं, जैसे, he plays, example है, he plays football, he plays football, आप मैं से कौन को लोग football खेलता है वैसे, by the way, just for general information, आप लोग comment गर के बता सकते, cricket किसका favorite है, football किसका favorite है, my favorite is all time is cricket, मैंने बच्पर म game किया है, तो he plays football regularly, अब यहाँ पर आप देखोगे, तो he मेरा क्या है? subject है, subject के लिए मैं s यूज करूँगा, और plays मेरा verb है, तो यहाँ पर आप देखोगे, subject plus verb हो गया, यानि कि यह मेरा clause हो सकता है, तो he plays football regularly, अब मतलब subject और वर्ब भी है, अब यहाँ पर चेक करो कि क्या ये sentence जो लिखा इसका खुद का एक meaning बन रहा है किया subject और verb के help से तो क्या बोल रहा है he plays football regularly इसका कोई meaning है क्या he plays football regularly हाँ यार meaning तो है कि इसका मतलब ये होता है कि वो मतलब जो भी लड़का होगा he plays football regularly यानि वो रोज football खेलता है regularly football खेलता है तो इसका एक meaning है, इसका मतलब यह क्या हो गया, एक तरीके का clause हो गया, समझ में आ गया, तो clause का basic meaning आपको समझ गया हो गया, कि हमाईशा कोई भी sentence में अगर subject और verb present है, और उसका meaning जो है, पुरा proper तरीके से हमें पता चल रहा है, complete meaning उसमें present है उस sentence में, तो समझ जाना कि वो क्य है, clause है, तो clause का basic मतलब आपको समझ में आ गया होगा, लेकिन इतने से हमारा काम ने चलने वाला, exam में question पूछते हैं कि identify करो कि यह कौन सा type का clause है, इसका मतलब हमें clause के types को भी पढ़ना पढ़ेगा, तो अब आ जाते हैं हम लोग clause तो समझ में आ गया, अब पढ़ते हैं कि क उनकों से types के clause होते हैं, इसको थोड़ा सा बारीकी से detail में discuss करेंगे हम लोग, सबसे पहले heading डाल देता हूँ, that is, types of clause, अब देखो इसको थोड़ा ध्यान से समझो, तो types of clause में बात करें, दो main type होते हैं, और वो main type के अंदर भी बहुत सारे types हैं, तो सबसे पहला main type है, वो ह आपने कभी नहीं सुना होगा, independent clause, क्योंकि यह ऐसा detail में आपको कोई पढ़ाएगा नहीं जल्दी, independent clause क्या होता है, यह बताऊंगा, उसके बाद एक और होता है dependent, तो one by one discuss करेंगे, तो types of clause में दो main चीज होते हैं, independent and dependent, तो सबसे पहला है independent clause, तो independent clause की बात करें, कि यह जो ह होगा, एक complete sentence बनाएगा, खुद से, complete sentence जो होगा, इसके अंदर आ जाएगा, यानि कि जो भी word आपको लिखाए, जो भी sentence लिखाए, उसका एक खुद का क्या होगा, एक complete sentence का meaning होगा, एक complete sentence meaning होगा, वो भी खुद से बना देगा, itself, तो मैं proper तरीके से wordings आपको नहीं दे रह clause, मतलब जिसमें जो sentence होगे, जिसका meaning जो होगा, वो complete तरीके से formation होगा, वो भी खुद से बनाएगा, यानि किसी और चीज को डालने की वहाँ पर जरुत नहीं पड़ेगी, ठीक है, ये चीज हो गया, अब इसके अंदर कोई और clause, जैसे मैंने बला किसी और चीज के डालने की जरुत नहीं, ताकि उसका meaning complete होगे, क्योंकि इसमें खुद ही वो अपना, खुद का meaning complete कर रहे है, subject और verb तो रहेंगे, क्योंकि clause है, तो clause में subject और verb होते ही है, खुद का meaning वो खुद बना रहे है, और किसी भी दूसरे type के words, यानि दूसरे type के clause की इसमें जरुत नहीं है, अब इसको example से समझते हैं, definition तो आपको समझ में आ गया होगा, लेकिन आप ज़्यादा detail में जाते हो, और example के ओपर भी नजर डालते हैं, ताकि आपको मैं समझा सकूँ, जैसे कि, यहाँ पे एक statement दिया हुआ है, you sit down, you sit down, अब मुझे बात बताओ कि यह sentence लिखा हुआ, you sit down इसका कोई meaning है क्या, आप बोलो, sir इसका तो meaning है, मतलब बोला है क्या, तुम बैट जाओ, इसका meaning तो यह होता है, you sit down का मतलब होता है, तुम बैट जाओ, तो अगर तुम बैट जाओ, बोल रहा है, इसका मतलब क्या है, कि यह complete sentence है, इसका खुद का एक meaning है, और इसमें आप क्योंकि ये खुद एक अपना complete statement sentence जो है बना रहा है तो therefore ये जो clause होगा वो independent है क्योंकि ये आजाद है ये किसी और के ओपर dependent नहीं है इसने किसी और के ओपर भरोसा नहीं किया है कि भाई मेरे साथ कोई और आ जाओ और मैं पुरा sentence बन जाओ ऐसा कि इसने नहीं बोला ये independent clause है ये समझ में आ गया इसको क्या बोलते है independent clause वैसे ही जो हमारा दूसरा type का clause है यहाँ पर पढ़ाता हूं आपको ध्यान देना जो second type of clause है इसका नाम रहेगा dependent clause क्या नाम रहेगा dependent clause क्यू नाम है इसका dependent clause इसको थोड़ा सा बारी किसे समझो dependent क्यू है क्योंकि नाम में ही dependent है, मतलब ये बंदा, ये clause किसी और के ओपर dependent रहेगा, तो सबसे पहली बाद इसका definition point of view बोलू, तो इसमें कोई भी completion नहीं होगा, no completion of sentence no completion of sentence by itself, यानि complete meaning जो होगा, वो नहीं बन पाएगा complete meaning नहीं बना पाएगा वो, जैसे ये क्या था, complete sentence meaning खुद साही बना रहा था, इसको और किसी के जरुत नहीं you sit down, मतलब खुद का ही meaning उसके पास है subject plus verb भी उसके पास है, किसी और की जरुत नहीं लेकिन इसमें कोई भी जो wordings होंगे, जो sentence होंगे, ये खुद का meaning खुद नहीं बना पा रहे, sentence खुद नहीं हो पा रहा है, ठीक है, यहाँ पे इसी लिए, इसको किसी और के उपर dependent होना चाहिए, किसी और के उपर dependent होना पड़ेगा, तो it depends on other clause किसी और clause के उपर dependent रहेगा, for complete its sentence and meaning, for its completion of sentence and meaning, तो ये किस के उपर depend करेगा, other clause, other clause कौन है दो ही तो क्लॉस है एक इंडिपेंडेंट एक डिपेंडेंट है तो यह किसके उपर डिपेंडेंट करेगा इंडिपेंडेंट के उपर डिपेंडेंड करेगा इंडिपेंडेंडेंड के उपर डिपेंडेंड करेगा यानि कि इंडिपेंडेंडेंड तो अकेला है ले whatever you like, this sentence आपको दिख रहा है, इसका meaning भी समझ में आ रहा है, लेकिन ये feel नहीं आ रहा है, कि ये pure sentence है, आधा दूरा लग रहा है, whatever you like, जैसा तुम को अच्छा लगे, ये एक मुहावरा नहीं है, ये एक sentence होना चीद है, तो आपको ये feel नहीं हो रहा है, मतलब ये आधा आधा चीज़ समझ में आएगा कि यह आपका subject है, like मतलब आपका verb है, यह sentence भी है, लेकिन यह sentence आपको complete सुनाई नहीं दे रहा है, complete नहीं feeling आ रहा है, आपको meaning इसका पता नहीं चल रहा है, तो मैं क्या करूँगा, अब यह जो है, यह एक dependent clause है, तो dependent clause में मैं क्या करूँगा, इसको करने के लिए, इसका meaning को complete करने के लिए, मैं एक clause जो है, इसमें extra add करूँगा, जो कि होगा मेरा independent clause, तो समझ लो मैं लगा देता हूँ, यहाँ पर मैं लगा देता हूँ, क्या लगा देता हूँ, यह example change हो जाएगा, यह example change हो जाएगा, क्या लिख रहा हूँ है, देखो, you may eat whatever you like, इसको समझ अभी, क्या बोल रहा हूँ है, ध्यान से सुनना, क्या बोल रहा हूँ है, देखो, you may eat whatever you like, यानि कि, आप जो भी खाना चाते हो, वो खा सकते हो, आप खालो आपको जो भी खाना है, मतलब इस प्रकार से इसका meaning हुआ है, यह sentence का, तो जब पहले हम लोग का जो था, वो सिर्फ इतना था, whatever you like, जिसमें आपका subject और word था, लेकिन यह जो इतना था, यह आपका क्या था, यह सिर्फ dependent clause था, यह जो आपका था, यह सिर्फ dependent clause था, ठीक है न, इसका कोई खुझ सही एक meaning generate नहीं हो था, लेकिन मैंने जैसे ही यह word भी उसके साथ जोड दिय जो कि एक clause है, कौन सा clause देए, independent clause था, यह क्या है, independent clause, तो जैसे ही आपने यह independent clause को dependent clause में जोड दिया, तो यह पूरा मिला के क्या बन गया, यह dependent clause बन गया, और यह complete sentence, meaningful sentence बन गया, कि you may eat whatever you like, आप खा लो, आपको जो भी खाना है, आपको जो भी पसंद है, इस प्रकार से यह बनता है, समझ में आ गया, clear रे दोस्तों, तो उमीद करता हूँ कि यार, यह clause क्या है, कौन से दो main type के clause है, यह आपको समझ में आ गया होगे, लेकिन, अभी हमारा lecture complete नहीं हुआ है, अभी तो असली खेल शुरू हुआ है, क्योंकि आपके exam में जो questions, sentence दिये होते हैं, उसमे जो हमें identify करना होता है, कि यह clone सा clause है, वो dependent या फिर independent clause को identify नहीं करना होता है, वो हमें find out करना होता है, कि वो कौन सा clause है, proper तरीके वाला, वो find out करना है, तो वो कैसे find out होगा, क्योंकि अभी और clauses हमें पढ़ना बाकिए, तो मैं आपको बता दूँ, कि यह जो dependent clause जो अभी हमन अने वाले हैं, इस वीडियो की तुरू, इसको end देख लेना, और भी बचा-कुचा पाट है, complete हो जाएगा clause हमारा, ठीके, तो ध्यान से देख लेना, अभी मैं इसको मिटाने जारो, चलो, पहले सबसे पहले इसको ध्यान से लिख लो, अगर आप लिखना चाते हो, तो ध्यान लगाओ, ठीके, यह हो गया, types of clause हो गया, अब independent हो, dependent हो गया, अब यह जो dependent है, इसी को और ज्यादा classify करेंगे, dependent को भी और classify करेंगे, चलो, ध्यान लगा के देखना, ठीके, ध्यान से देखो, चलो, types of clause ही हम लोग पढ़ रहे थे, लेकिन हम लोग जो बात कर रहे थे, dependent clause की, dependent clause की जो हम लोग बात करते, अब यह जो dependent clause है, तो आपको बता दू, इसके पास कितने होते हैं, तो इसके पास 3 types कौन-कौन से होते हैं, number 1, जो है, वो है noun clause, तो noun clause की बात करेंगे, सबसे पह definition की बोला, कि यह क्या है, groups of words है, जिसमें subject और verb होता है, तो यह भी क्या हो जाएगा, it is a group of words having subject plus verb, यानि subject और verb दोनों रहेंगे, having subject plus verb, group of sentence है, जिसमें subject भी रहेगा, verb भी रहेगा, लेकिन यह जो sentence रहेगा, या फिर यह जो clause रहेगा, यह किसके जैसा behave करेगा, यह behave करेग as a noun, it acts as a noun, यानि कि हम लोग क्या बोल सकते हैं, कि यह क्या करता है, and acts as a noun, यानि जो भी इसके अंदर wordings होंगे, वो noun के जैसा behave करेंगे, तो कैसे behave करेंगे, कि example आपको मैं यह आपे explain करता हूँ, आपको जादा better way में समझेगा, क्या है example, I fear that I will fail, देखो यहाँ पे, I fear that I will fail, तो यहाँ पर यह example दिया हुआ है, समझ लो यह example, exam में पूछा जाएगा, और आपको बूलेगा, कि इसमें से आप noun clause को पहचानो, तो कैसे करोगे, तो सबसे पहले आपको यह समझना पड़ेगा, कि इसमें subject क्या है, और verb क्या है, तो अगर आप थोड़ा सा भी ध्यान लगाओगे, इसमें, थोड़ा सा भी अगर ध्यान लगाओगे, तो आपको समझ में आएगा, कि I fear that I will be subject fail is the verb, ठीक है, I is the subject, fail is the verb, तो यहाँ पर आपको समझ में आ रहा है, कि यह एक noun जैसा behave कर रहा है, क्योंकि I fear, ठीक है, I fear हो गया, लेकिन that I will fail, तो that I will fail, यानि कि यह क्या है, एक noun के जैसे represent हो रहा है, एक sentence का meaning भी बता रहा है, I fear that I will fail, तो यहाँ पर आपका subject plus verb, यह जो sentence होगा, इतना, यह क्या बन जाएगा, यह बन जाएगा, आपके लिए noun clause, क्या बन जाएगा, noun clause बन जाएगा, clear है, समझ में आ गया दोस्तों, तो noun clause क्या है, एक और example बताता हो, ताकि और जादा better way में समझा सकूँ में, समझ लो एक example है, that you have come, क्या बोल रहा है, that you have come, that you have, that you have come, pleases me, इसका meaning यह होता है, सबसे पहले तो बता दू, कि आप आए, तो मुझे बहुत अच्छा खुशी हुई, प्लीज, मुझे प्लीज हुआ, अब इसमें आप देखोगे, this is the subject, ठीक है, word, तो यहाँ पर यह जो sentence है, that you have come, that you have come, हमारे यह sentence का main चीज है, that is a noun thing, that you have come, pleases me, ठीक है, यह अलग हो गया, यहाँ पर यह जो wordings आपने लिखा, that you have come, यह आपका हो गया noun clause, यह क्या हो गया आपके लिए, noun clause, ठीक है, तो दो example मैंने करा यह noun clause का, इसी प्रकार से आपको कोई भी sentence exam में दिया रहेगा, और आपको identify करना पड़ेगा, कि whether it is a noun clause और some different types of clause, ठीक है, वो हम लोग पढ़ेंगे, so चलो, सबसे पहला जो type का clause था, जिसको हम लोग noun clause बोलते हैं, यह मैंने आपको समझाने की यहाँ पर फूरी कोशिश क है, अगला topic पर जाएंगे, जो की होगा हमारा adjective clause, अगला जो type होगा, वो हमारा होगा adjective clause, तो हम लोग देखेंगे adjective clause क्या होता है, इसको आप screenshot ले लो, इसका notes बना लेना, बाद में लिख लेना, ठीक है, चलो मिटार हो अभी, ठीक है, देखो ध्यान से, ध्यान लगा के देखना, second type, जो दूसरा type है हमारा, बी number, second number जो भी आप बोलो, adjective clause, ठीक है, adjective clause, तो जैसे मैंने आपको starting में एक चीज़ बताया था, clause का definition, it is a group of words, तो ये भी हमारा definition ऐसे ही बोलूँगा मैं, that is, it is a group of words, कौन-कौन सा words रहेगा subject रहेगा, plus verb रहेगा, subject plus verb, ठीक है, it is a group of words having the subject plus verb, लेकिन ये किसके जैसा act करेगा, it acts as, acts, add, as adjective, adjective को मीनिंग आप जानते हो, that is, it gives the quality of the noun, adjective gives the quality of the noun, this is what we call as the adjective, ये बता चलता है हमें, ठीक है, अब यहाँ पर adjective clause की बात करें, हम लोग, group of words है, subject plus verb रहेगा, ये obviously और वो adjective ज समझ में आ जाएगा, जैसे की, she met a boy, देखो ध्यान से, she met a boy, ठीक है, she met a boy, whose eyes were brown, वाउ, whose eyes were brown, मतलब, क्या बोल रहा है, यहाँ पे, कि लोग लड़की, एक लड़के से मिली, जिसकी आखे भूरी थी, ये हमारा statement, sentence है, इसमें आपको पहचानना है, कौन सा type का, क्या आए बात, तो मुझे एक बात बता, सबसे पहले, आप subject वर्ब ढूलो, ठीक है, अगर आप इसमें ढूलने के proper तरीके से, subject और वर्ब, तो यहाँ पे, this is the subject, this is the verb, ठीक है, यहाँ पे, आपको समझ में आ रहा है, और, यहाँ पे subject और वर्ब जहाँ पे है, that is, this statement, whose eyes were brown, यह एक quality बता रहा है, उस boy का, तो boy समझ लो मेरा क्या होगा, noun होगा, she मेटे boy, यह noun एक तरीके से हो गया, ठीक है, whose I wear brown, अब यह क्या बता रहा है, quality बता रहा है, तो quality बता रहा है, तो मतलब क्या यह गया, यह हो गया, हमारा adjective clause, यह क्या हो गया, यह adjective clause, यह क्या हो गया, यह adjective clause, समझ में आ रहा है, एक और example यहाँ पर discuss कर लेते हैं, जो की है, again adjective clause का example, क्या बोला है, the umbrella, the umbrella, the umbrella which has a, which has a broken handle, which has a broken handle is mine, ठीक है, बहुत ही simple, बहुत ही better in an example, इसमें आपको clause को identify करना है, clause को कैसे identify करोगे, the umbrella which has a broken handle, यह umbrella है, मतलब यह noun होगे आपके लिए, ठीक है, subject plus verb अगर में बात करूई है, अगर आप ध्यान दोगे यहाँ पे, कि broken मेरा verb हो जाएगा, subject मेरा handle है, यहाँ पे, ठीक है, तो मतलब which has a broken handle, यह आपका clause हो गया, और यह क्या बता रहा है, handle के बारे ठीक है, क्या बन जाएगा, adjective clause, समझ में आ रहा है, तो कितना आसान होता है, clause को identify करना, एक से दो questions तो definitely आपके exam में पूछते हैं, दो marks आपके confirm हो जाएगे, इतना बैतरी तरीके से हमने यह clause को पढ़ा दिये, ठीक है, noun clause हो गया, adjective clause हो गया, एक आखरी clause बचा हुआ है, जि इसको भी थोड़ा सा discuss कर लेंगे, और फिर आज का जो lecture है, दोस्तो, बहुती सुन्दर तरीके से हमारा समाप्त हो जाएगा, complete हो जाएगा, बस आप लोग अच्छे से practice करते रहे ना, और हमारे पूरे के पूरे English grammar के वीडियोस अल्रीडी प्लेश्ट में है, English grammar revision वीडियो प्लेश्ट में हैं, तो बस आप लोग क्या करो, पढ़ाई करते रहो, ज्यादा मैं आपको बोलूगा नहीं, तीक है, आपका काम है हमारे वीडियोस को ढूरे ना, सर्च करके आप ढूरे तो आपको मिल जाएगा, बस अच्छी तरीके से आप क्या करते रहो, पढ़ाई कर देखो अभी इसको ध्यान से, एडवर्ब क्लास की बात करते हैं हम लोग, ठीक है, तो क्या बोल रहा है, इड़े ग्रूप ऑफ वर्ट्स, सेम डेफिनिशन, क्या है ये, ग्रूप ऑफ वर्ट्स, क्या रहेंगे ग्रूप ऑफ वर्ट्स में, सबजेक्ट रहेगा, वर्ब ठीक है, चलो मान दिया, लेकिन ये कैसा भी एफ करेगा, इट एक्स एज एडवर्ब, एडवर्ब जैसा भी एफ करेगा, क्या होता है, एडवर्ब, एडवर्ब क्या होता है, विच गीव्ज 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 बोला है, they slept when the night come, क्या बोल रहा है, they slept when the night come, यानि कि जब रात आ गई, रात हो गई, तो वो स्तु हो गए, इस प्रकार से हमें दिया हुआ है, they slept when the night came, ठीक है, यहाँ पर आप देखोगे, यह जो word है, when the night came, यह किसके बार में बता रहा है, sleeping quality के बार में बता रहा है, यानि क सो गये, यह आपके लिए, आपके लिए यह verb है, सो गये मतलब क्या है, यह आपके लिए, और verb के लिए, यह मतलब, quality कुण बता रहा है, when the night come, नाइट आ गया, तो वो सो गये, तो यह आपके लिए क्या हो जाएगा, यह आपके लिए league जाएगा, adverb clause, क्या हो जाएगा, adverb clause हो जाएगा, when the night come, और एक एक आखरी example है, जो किये दोस्तों, क्या बोल रहा है, I will give you money, I will give you money, so that you can, so that you can buy milk, जाने कि मैं आपको पैसा दूँगा, ताकि आप अपना दूद खरीच सको, अब इसमें adverb क्या हो गया, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे, I will give you the money, यह हो गया, मैं money दूँगा, मतब यह action हो गया, मतब यह word हो गया, लेकिन उसकी quality कौन बता रहा है, यह बता रहा है, so that you can buy milk, तो यह क्या हो जाएगा हमारे लिए, adverb clause हो जाएगा, क्या हो जाएगा, adverb clause, adverb clause क्या है, so that you can buy milk, clear, समझ में आगे दोस्तों, तो उमीद करता हो कि यह चीज़ आपको बहुत बेतरी तरीके समझ में आगे, ऐसे कई सारे और examples है, जो कि आपको बहुत सारे जगा मिल अमर का playlist है, सब जगा वीडियो बना के बहुत पहले से ही महनत करके रखा हुआ है, दोस्तों, बस वो महनत को आप लोग सफल बना सकते हो, हमारे वीडियो को देखके, अच्छे से प्यार देखके, और जितना हो सके उतना शेयर करके, तो इसी के साथ आज का वीडियो समाप करूँगा, और आपको बोल सकूँगा, कि हमने पूरा का पूरा आपको clause पढ़ा दिया, और जाधे detail में clause अभी है, उसको भी हम लोग आगे लिके राते रहेंगे आपके लिए, लेकिन फिलाल में exam point of view यह आपके लिए enough है, अच्छे से पढ़ाई करते रहो, जितना हो सके उतना clear करते रहना, और examples को practice करते रहना, ठीक है, चलो, आज के लिए वीडियो कैसा लगा है, प्लीज हमें comment करके बता आना, और अगर आपको यह वीडियो हमारा पसंद आया है, useful लगा है, तो प्लीज हमारे वीडियो को like कर देना, and share करना, जैसे मैंने बोला कि बच्चों क प्रेस करोगे, तो notification bell on हो जाएगा, और आपको future में जब हम लोग वीडियो को upload करेंगे, तो आप लोगो notification जो है, मिलती रहेगी, ठीक है friends, तो चलो, मिलते हैं हमारे new वीडियो में, तब तक के लिए, thank you, and goodbye.